वेलो बच्चों, लेट से इस क्वेशन, दी कोमन बोटल कॉर्क इस प्रोडक्ट ओफ वेस्कुलर केम्बियम, डर्मेटोजन, फेलोजन, एंड जाइलम, इस क्वेशन में इमसे पूछा गया है कि जो कॉर्क का जो पार्ट होता है एक बोटल के उपर, ठीक है, दी कोमन बोटल कॉर्क, नहीं पर देखा होगा कि एक शेंपेन की बोटल होती है, इसके उपर उसको ढकन लगा रहता है कॉर्क का, ठीक है, उसके बारे में बात हो रही है, वो कॉर्क का बना होता है, तो वो किसका प्रोड़क्ट होता है, एक plant के अंदर जो cork बनता है, वो कौन बनाता है, this is being asked in this question, option A है, vascular cambium, so it will be incorrect, क्योंकि जो vascular cambium होती है, वो secondary growth करके, secondary xylem and secondary phloem बनाती है, cork को वो नहीं बनाती है, और जो vascular cambium होती है, उससे जो secondary growth होती है, वो कहाँ पर होती है, stiller region के अंदर होती है, stiller region कोन सा होता है, जो अंदर का part होता है, plant के अंदर, center part, उसके अंदर जो secondary growth होती है, वो इसकी वज़े से होती है, B में dermatogen, dermatogen की वज़े से cork नहीं बनता है, D में xylem, xylem is also not responsible for making cork, अब option बसता है, C, phelogen, phelogen का एको नाम होता है, SM बोलता है, cork cambium, अब यह cork cambium क्या करता है, outer side में क्या करता है, cork का निर्मार करता है, जैसे की phelom भी बोलता है, and inner side में क्या करता है, secondary cortex बनता है, जिसे pheloderm में बोला जाता है, ठीक है, तो यह cork cambium outer side में, plant के अंदर cork बना रहा है, and यह जो second growth होती है, यह होती है, extra stellar region के अंदर, outer side में, जो cork cambium करता है, और यह वाला जो cork होता है, इससे से बोटल cork बना जाता है, इसलिए इस question का correct answer होगा, option C, pheloderm, best of luck,